नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे central university common entrance test, जो उसका एग्ज़ाम पैटर्न होगा क्या होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, अभी ऑफिशियली इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन जो एनटीए की टीम बनी थी CUCET 2021-22 के लिए, उसकी मीडिया रिपोर्ट्स सामने आ चुकी हैं। उनमें जो syllabus बताया गया है उन प्रोफेसर्स के द्वारा जो इसमें एनटीए वाली टीम में शामिल थे, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, एक्सपेक्टेड लगभग लगभग यही syllabus होगा। आ, बाकी ऑफिशियल जैसे भी नोटिफिकेशन आता है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, आप उसके अकॉर्डिंग चेंज कर लेना। लगभग लगभग यही syllabus होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं CUCET 2021-22। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। UG entrance exam pattern BA BSc BCom, देखिए तीन कोर्सेज जो हैं यूजी के, बीए बीएससी बीकॉम, ठीक है, इनका जो syllabus होगा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बाकी के जो स्टूडेंट हैं वो जा सकते हैं। तो टाइम क्या है, हंड्रेड मिनट है आपके पास, एक सौ बीस मिनट हैं, मैक्सिमम मार्क्स वन फिफ्टी है। ठीक है, ऐसे एक्सपेक्टेशन है, ऐसे मीडिया रिपोर्ट्स में है। ठीक है, बाकी जैसे ही ऑफिशियल आता है मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। इस बार क्या है कि एग्ज़ाम हो रहा है, सबके लिए एक एग्ज़ाम हो रहा है, इसलिए इसको दो पा, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ठीक है, दो पेपर्स आपको देने होंगे। हर एक स्टूडेंट को जो CUCET 2021-22 का फॉर्म फिल करेगा उसको दो पेपर देने पड़ेंगे। फिर चाहे वो बीए करना चाहता है, बीएससी करना चाहता है, बी बीकॉम करना चाहता है, कोई भी कोर्स यूजी का करना है तो आपको दो पेपर देने होंगे। ठीक है, पहला पेपर जो होगा सबके लिए कॉमन होगा, दूसरा पेपर जो होगा वो अलग अलग होगा, डिफरेंट होगा। ठीक है, सब्जेक्ट वाइज मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए, निगेटिव मार्किंग अभी कोई कंफर्म नहीं है कि होगी कि नहीं होगी, वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने पर ही क्लियर होगा। ठीक है, वैसे चांसेस तो नहीं है निगेटिव मार्किंग के। ठीक है, पैटर्न क्या होगा, पहले पेपर का पैटर्न क्या होगा, एग्जाम पैटर्न आप पहले पेपर का देखिए। इसमें पहले पेपर को तीन सेक्शन में डिवाइड किया जाएगा। ठीक है, मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से मैं बता रहा हूँ, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो लैंग्वेज और लिटरेचर जो पहला सेक्शन होगा उसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे लैंग्वेज और लिटरेचर सेक्शन के एवरी, और हाँ एक क्वेश्चन दो मार्क्स के होने वाले हैं। ठीक है, लैंग्वेज और लिटरेचर के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे, हिंदी या फिर इंग्लिश। ठीक है, या आपको इंग्लिश करना होगा या फिर हिंदी करना होगा पहले सेक्शन में, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स। दूसरा जो सेक्शन होगा पेपर फर्स्ट का, उसमें जनरल अवेयरनेस जीएस जीके, इसमें आपको ध्यान देने वाली बात है स्टेटिक और जो आपको दो टाइप की जीके होती हैं। ठीक है, एक हिस्ट्री जो जैसी हो गई जो चेंज नहीं होने वाली है, ठीक है, और एक स्टेट जो चेंज हो रही है कंटिन्यूस। ओके, तो दोनों पर आपको फोकस बना के रखना है। ओके, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे और ये फिफ्टी मार्क्स का। फिर जो तीसरा सेक्शन होगा पेपर फर्स्ट का, उसमें जनरल मेंटल एबिलिटी और न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन होंगे। रीजनिंग जिसको बोलते हैं, रीजनिंग भी होगा, और टेंथ क्लास तक की जितने मैथमेटिक्स हैं नॉर्मल मैथमेटिक्स भी होंगी, जो कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स होती है। ठीक है, इसलिए आप इसको अभी से प्रैक्टिस करते रहिए। अपना एक एक जो है, जैसे अब आप जिसकी रीजनिंग वीक है और जिसकी मैथ वीक है वो थोड़ा सा इस पर फोकस अभी से करता रहे, ठीक है। एक एक टॉपिक, दो दो टॉपिक, मैंने मैंने प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियोस हैं रीजनिंग और मैथमेटिक्स की, जीएस की, स्टैटिक जीएस की, सब उसको देख डालिए, ठीक है। पुराना जो syllabus है उसको देखते रहिए। अब पेपर सेकंड की बात करते हैं। ये तो सबके लिए कॉमन होगा, फिर चाहे आप बीए का एग्ज़ाम दे रहे हो, बीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हो, बीकॉम का दे रहे हो, पेपर फर्स्ट सबके लिए कॉमन है, ठीक है। आपको ये इतना तो करना ही है पेपर फर्स्ट में, ठीक है। अब हम पेपर सेकंड की बात करते हैं। ये वेरी करेगा आपके बीए, बीएससी, बीकॉम के हिसाब से, ठीक है। तो जैसे अगर आपको बीए करना है, ओके, बीए करना है, history, geography, pol science, economics, English, Hindi, sociology, psychology, philosophy, बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं। तो इसमें क्या है कि आपको मान लीजिए आप तीन सब्जेक्ट ले रहे हो, okay, history, geography, pol science अगर आप ले रहे हो तो इन्हीं तीन से जो आप सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे उन्हीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपने पोल, आपको हिस्ट्री नहीं लेना है तो इकोनॉमिक्स, पोल साइंस, ज्योग्राफी, जो जो आप सब्जेक्ट लो, लोगे उसी के अकॉर्डिंग, मतलब उसमें ऑप्शन रहेगा कि मैं ये सब्जेक्ट मुझे लेना है ग्रेजुएशन में, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं बीएससी मैथमेटिक्स। अगर आपको बीएससी करना है मैथमेटिक्स से तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों से 25 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। Every question carry two marks. Biology करना चाहते हैं तो पीसीबी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से 25 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ओके। अगर आप वहीं बीकॉम करना चाहते हैं, पहला पेपर आपके लिए कॉमन होगा, जो बीए वाले देंगे, बीएससी वाले, बीकॉम वाले वही देंगे, ठीक है। पहला पेपर सबके लिए कॉमन है। लेकिन जो सेकंड पेपर होगा बीकॉम के लिए, उसमें अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ और इकोनॉमिक्स, ये तीन सब्जेक्ट के 25 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये था आपका एक्सपेक्टेड जो syllabus होने वाला है। इन सब पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करिए, ओके। जिसकी रीजनिंग और मैथमेटिक्स वीक है थोड़ा उस पर फोकस करिए। प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं इलाहाबाद और बीएचयू वाले, उनको देखते रहिए, उसी से आपका कवर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो एंट्रेंस एग्जाम वाले वीडियोस हैं। और अच्छे से पढ़ते रहिए, मैं बुक्स वगैरह बता दूंगा। अगर आप चाहते हो बुक्स में, बुक्स की वीडियो बनाऊँ, जैसे नोटिफिकेशन का वेट करते हैं, नोटिफिकेशन आने पे बुक्स मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। इसमें टॉपिक वाइज बुक्स आपको प्रेफर करनी होगी, टॉपिक वाइज, तभी आप अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छे से पढ़ते रहिए, क्योंकि ट्वेल्थ वाला जो मार्क्स आप गेन करोगे उससे भी फिफ्टी परसेंट परसेंटाइल में कन्वर्ट करके आपका मेरिट बनानी है, ठीक है। इसलिए ट्वेल्थ वाले मार्क्स पर भी फोकस करिए, उसको भी मेंटेन करिए और साथ में आधे एक घंटे इसको भी देते रहिए, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अपने groups वगैरह में शेयर करिए, सपोर्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए, बाय बाय, टाटा।